दोस्तो आम खाने में टेस्टी होने के साथ सथ स्वास्त के लिए बहुत ज्यादा फायदे मन होता है आम में एंटी अक्सिडेंट, प्रोटिन, विटामिन A, विटामिन B और विटामिन C की भरपून मातरा पाई जाती है जो हमारे सरी को स्वास्त और मजबूत बनाने का काम क क्या आप दोस्तो ये चानते हैं कि फलो का राजा यानी की आम खाने के तुरंट बात कौन सी ऐसी चीजे हैं जिने आपको नहीं खानी चाहिए अगर आप इन चीजों का सेवन आम खाने के तुरंत बात करते हैं तो आपके शरीर पर इसका बहुत ही गलत प्रभाव पड़ता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आम खाने के तुरंत बात ऐसी कौन से तीन चीज़े हैं जिनको हमें कभी भी नहीं खाने चाहिए क्यूंकि हम आम खाने के तुरंत बाद इन तीन चीज़ों में से किसी एक चीज का भी सेवन करते हैं तो इस हम बहुत बीमार पर सकता है और यह रहा हमारे सरीर में जहर फैला सकता है तो चलिए जानते हैं इन तीन चीज़ों के बारेaniu पहली चीज है करेला दोस्तो आमखाने के तुरंट बाद आपको कभी भी करेले का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि दोस्तो आम मीठा और करेला कड़वा होता है जब मीठी चीज खाने के तुरंट बाद उसकी opposite यानि की कड़वी चीज खाते हैं तो वे reaction करती है आम खाने के तुरंत बाद करेले का सेवन करने से शरीर में एक प्रकार का जहर बनता है जिससे उल्टी आ सकती है या फिर व्यक्ति को जुकाम जैसे समश्याएं हो सकती है कई बार तो सांस लेने में भी तकलिफ हो सकती है इसलिए कभी भी आम खाने के तुरंट बाद करेले का सेवन ना ही करे दूसरी चीज है हरी मिर्च जी हाँ दोस्तो आम खाने के तुरंत बाद हमें कभी भी बहुत ज़्यादा हरी मिर्च का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि आम की तासीर थंडी होती है और हरी मिर्च की तासीर गरम होती है अगर इन दोनों चीजों को साथ में खाया जाए तो इससे आपके पेट में बहुत जलन होगी और आपको अन्य कई सारी पेट से संबदित मिमारिया हो सकती है तीसरी चीज है दही या राइता दोस्तों आम खाने के तुरत बाद भूल कर भी दही या राइता का सेवन नहीं करना चाहिए इन दोनों चीजों को खाने से रियक्षन होता है और इसे लीवर में प्रॉब्लम हो सकती है जैसे लीवर डैमेज होना फैटी लीवर आदी समस्याएं हो सकती है और कई अन्य बीमारिया होने का खत्राब बढ़ जाता है तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल न भोले